हेलो एव्रीबन अचली हम अभी सीखने वाले हैं कि आप ask.trumaths.com पर अपना प्रोफाइल कैसे बना सकते हैं ठीक है, तो कोई भी Chrome, कोई भी एक browser आप open कर लीजे, अभी हम लोग Chrome open कर रहे हैं सबसे easy है, सबसे commonly widely use होता है है, तो आप इसमें trumaths.com आप सर्च कर सकते हैं, पर चेकर जो हमारी official website है, या आप direct ask.trumaths.com भी सर्च कर सकते हैं, चेक है, इसमें दिखाता हैं आपको askask.trumaths.com इस पे भी आप click कर सकते हैं, तो भी आप direct पूलेगा, तो आपको ये direct page मिल सकता है, otherwise अगर आप जो हमारी site है, site face से भी आपको access कर सकते हैं, site face सबसे उपर menu bar में ask your doubt है, आपको desktop पे ऐसे दिखाए देगा, अगर अगर आप phone ये use कर रहे हैं, तो क्योंकि ये menu bar hide हो जाता है, तो यहाँ पे phone के आपको right hand side है, वहाँ पे जो desk, आपका finger thumb है, वहाँ पे आप ये ask your doubt वाला portion पे अगर click करेंगे, तो भी आप इस वाले portion पे open हो जाएंगे, ठीक है, सबसे पहले आपने क्या करने है, अपना account create करने है, ठीक है, या sign up करेंगे, right, so आप account create करने के लिए इसके अगर आप click करेंगे, तो यहाँ पे कुछ details की आप से मांगेगा, जिसे for example आपका नाम, ठीक है, जिस username से आप चाहते हो उसे करना, और राहुल का email कुछ भी हो सकते है, राहुल 123 at the red gmail.com, एक random number है, random gmail है, ठीक है, plus इस email address का जो आप password बनाना चाहते हो, पुशिश कीजिएगा, password आप कुछ ऐसा रखें, जो थोड़ा strong हो, basically alphabet और numbers, numerical का वो mixture होना चाहिए, सिर्फ alphabet मत रखिएगा, सिर्फ number नहीं रखिएगा, फिर सेम आप confirm करने के लिए दुबारा से वो password रख लीजे, ठीक है, आप अपने profile pic भी इसमें डाल सकते है, अगर आप चाहें, ठीक है, आप कौनसे city को belong करते है, let's say Delhi, आपका phone number क्या है, ये सारी की सारी details confidential है, ठीक है, ये कहीं बाहर access कोई और नहीं कर सकता है, तो ऐसे करने वाली बाती, normally हम लोग access करेंगे, ये data कहीं आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, फिर last में आप capture जो है, इसको आप feed करेंगे, यहाप मुझे देख रहा है, 1,3, 1, small e, और 1, ठीक है, और आप इस पे sign up करेंगे, ठीक है, sign up पे जैसी आप click करेंगे, so आपका यहाप sign sign up confirm हो जाए, so अभी, अभी क्योंकि मैंने अपना account create कर लिया, so मेरा अलरी इसमे account created है, so मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे access करना है, ठीक है, मेरा यहाप पे अलरी है, तो last में आपने, क्योंकि आप अपना account create कर चुके है, so आपको इस access कैसे करना है, sign in कीजिए, account holder जिस नाम से username आपका है, वो आप डाली है, और उसके बाद password, ठीक है, और इसको आप login कर लिए, so इस तरीके से आप इसमें easily login कर सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद आप यहाँ पे questions पूछ सकते हैं, दो तरीके हैं, एक यहाँ पे what's your question, और प्लस कोन में अगर आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, आप सब्सक्राइब करके, easily हमसे question कर सकते हैं, जो question आपको यहाँ पे access नहीं हो पा रहे हैं, जो question नहीं मिल रहे हैं, आप यहाँ से पूछ सकते हैं, और otherwise आप यहाँ पे question को search भी कर सकते हैं, ठीक है, find the root, यह question है, तो अगर यह वाला question मुझे सर्च करना find the root of x square plus 5x plus 6 equals to 0, so यह वाला question मुझे यहाँ पे मिल जाएगा,